गेहूँ की अभी वनस्पतिक अवस्थाएँ चल रही है, अभी गेहूँ बढ़वार की स्थिति में है और कहीं-कहीं जो है अभी बालियाँ निकलने की अवस्था भी आ चुकी है। तो ऐसी अवस्था बहुत ही सेंसिटिव होती है गेहूँ की फसल के लिए। और अभी हाल ही में जो मौसम में बदलाव हुआ है, मैं अगर अपने छत्तीसगढ़ की बात करूँ तो यहाँ दो दिन हाई अलर्ट भी रखा हुआ है मौसम विभाग की तरफ से। मतलब अभी दो दिन यहाँ बारिश के साथ साथ हवाएं भी चलने की संभावना, ओले की भी संभावना इन्होंने जताया है। सीधी बात है कि जिस तरीके से अभी बदली छाई हुई है पूरी भारत में, तो मौसम में जो है अभी ह्यूमिडिटी जो है वो लगभग काफ़ी बढ़ चुका है। कहीं कहीं तो नब्बे परसेंट पंचानवे परसेंट तक आ गई है ह्यूमिडिटी। जैसे ही फसल में ह्यूमिडिटी बढ़ती है या फिर बदली छा छाता है तो दो समस्याएं सबसे ज़्यादा देखने को मिलती है। और गेहूं के भी बढ़वार अवस्था में ये जो दोनों बीमारी या कीट लग जाते हैं तो हमारे फसल उत्पादन में काफ़ी नुकसान आता है। तो आज हम बात करेंगे ये दो फंगस और कीट के बारे में जो गेहूं के उत्पादन को सबसे ज़्यादा नुकसान करते हैं। सबसे पहले मैं बात करता हूं गेहूं में फंगस बीमारी की, जो कि रस्ट बोलते हैं। रस्ट कई टो टाइप से होते हैं, भूरे रस्ट, कई तरह के रस्ट जो हमारे गेहूं में आते हैं। रस्ट का लक्षण ये रहता है कि जो पत्तियां में रहती है उसमें आप देखेंगे कि उसमें फफूंद जम जाती है, भूरी भूरी कलर की, काली कलर की, लाल कलर की, उसमें फफूंद जम जाते हैं। उसका सीधा प्रभाव ये पड़ता है कि जैसे ही एक तो बदली छाया रहता है, सेकंड में जब ये भूरे भूरे जो फफूंद लग जाते हैं तो उसकी जो क्लोरोफिल में मतलब खाना बनाने की उनकी जो कैपेसिटी है, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया काफ़ी धीरे हो जाती है, जिससे गेहूं की बढ़वार अवस्था को काफ़ी नुकसान पहुंचता है। तो इसीलिए फंगस को क्लियर करना सबसे ज़रूरी है। और गेहूं में तो ऐसे बहुत सारे फंगस लगते हैं जो पत्ते पे लगते हैं, तना पे लगते हैं। इन सब के लिए एक जो दवा है सबसे ज़्यादा कारगर और वैज्ञानिकों द्वारा रिकमेंड की जाती है वो है प्रोपिकोनाजोल 25 ईसी, जो कि आपको एक एम एल पर लीटर पानी के हिसाब से लेके स्प्रे करना है। अगर आप प्रोपिकोनाजोल का स्प्रे कर देते हैं आपकी फसल में तो ये रस्ट संबंधित जो बीमारी मौसम के चलते आने वाली है वो पूरी तरीके से रुक जाएगी। इसके साथ साथ आप अगर जैविक में करना चाहते हैं तो सूडोमोनास फ्लोरेंस जो आती है तो उसका भी अगर आप अपने फसल पे स्प्रे करते हैं रोग लगने के पहले की अवस्था में तो उसका भी कारगर असर देखने को मिलता है। तो इस अवस्था में जैसे कि अभी के जो मौसम बना हुआ है तो आप प्रोपिकोनाजोल या फिर सूडोमोनास फ्लोरेंस का स्प्रे करना इसके लिए उचित होता है। दूसरा जो सबसे घातक कीट बोल सकते हैं हम लोग, हालांकि वो होता काफ़ी छोटा है लेकिन नुकसान काफ़ी ज़्यादा करता है, वो होता है गेहूं का एफिड। जैसे ही बदली का मौसम आता है एफिड के जो तादाद हैं काफ़ी बढ़ जाते हैं और एक तो ये छोटे कीट होते हैं और गेहूं चूंकि एक घने तरीके से लगा होता है तो फसल के कहाँ पर एफिड लग गया है हम अगर ध्यान से न देखें तो नहीं भी दिख पाता है और ये अंदरे अंदर फसल को काफ़ी नुकसान करते जाता है। तो एफिड जैसे ही बदली छाती है तो एफिड की एक समस्या हमारे गेहूं में देखने को मिलता है। अगर आप देख लेते हैं तो ठीक है और नहीं भी देख पाते तो इस अवस्था में आपको एक स्प्रे एफिड के लिए भी जरूरी होता है।
इसके लिए आप चाहें तो इमिडाक्लोप्रिड का इस्तेमाल कर सकते हैं या फिर आप इसमें फिप्रोनिल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से इसमें से चार पांच मैं आपको कीटनाशक का नाम इसमें बता दे रहा हूं, जिसमें से कोई एक का आप इस्तेमाल करिए तो इससे एफिड से भी आप निजात पा सकते हैं। अगर आप जैविक में करते हैं तो अग्नि अस्त्र या फिर ब्रह्मास्त्र का आप प्रयोग कर सकते हैं। उसके बारे में लिखित जानकारी दिया गया है हमारा जो ऐप है Pesticide Info, आप उसको डाउनलोड करके जैविक सेक्शन में ये सारे चीज़ देख सकते हैं। ये जो दो चीज़ होती है, इसके साथ साथ मैं आपको बता दूं, अगर आप प्रोपिकोनाजोल का स्प्रे करते हैं तो फंगस जनित लगभग गेहूं में 95 परसेंट बीमारी को वो कंट्रोल कर देता है। और ये जो दवाएं जो मैंने आपको बताया एफिड वगैरह के लिए, तो इसका भी अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो ये भी गेहूं की अभी की अवस्था की जो बहुत सारी कीट है उसको ये ख़त्म कर देता है। आप चाहें तो दोनों को मिला के भी स्प्रे कर सकते हैं। इसके साथ साथ आप एक चिपको ज़रूर मिलाएं जिससे कि आसानी से हमारे पौधे में फैल जाए। और चूँकि अभी बारिश का भी संभावना बनी हुई है तो उससे हमारे फसल को जो हम लोग के स्प्रे करते हैं उसको नुकसान ना हो। उम्मीद है ये जो दोनों चीज़ अगर आप करते हैं तो आपके गेहूं की फसल में काफ़ी अच्छे उत्पादन आने वाली है। तो फिलहाल आज के वीडियो में बस इतना ही। इससे संबंधित कुछ भी आपके सवाल या सुझाव होते हैं तो प्लीज़ आप नीचे में कमेंट करिएगा और वीडियो अच्छा लगता है तो हर बार की तरह लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा।